सनराइजर्स हैदराबाद और गुजरात टाइटंस के बीच का मैच नंबर 66 हैदराबाद के राजीव गांधी स्टेडियम में खेला जाना है। प्लेऑफ की बात करूं तो अजय, प्लेऑफ से गुजरात टाइटंस तो पहले बाहर हो चुकी है, लेकिन जो कहते हैं चांसेस एसआरएच के ज़्यादा हैं, क्योंकि एसआरएच को प्लेऑफ में पहुंचने के लिए ये मैच तो जीतना है, हाँ ये मैच जीतना पड़ेगा।
एक मैच जीतना,
खैर गुजरात टाइटंस को कह सकते हैं कि कहते हैं ना कि थोड़ा सा सम्मान बचाने के लिए कि हाँ चलो हम भी खेल रहे हैं और हम भी जीत सकते हैं।
साख की लड़ाई,
आ, जी बिल्कुल। तो गुजरात टाइटंस जो है प्लेऑफ से तो बाहर हो चुकी है, खैर टॉप फोर की जो रेस होती है उससे बाहर हो चुकी है, लेकिन आज अपनी इज्जत के लिए, अपना सम्मान बचाने के लिए मैदान में खेलेगी। सबसे ज्यादा लोगों को उम्मीद, जैसा कि हमेशा कहती हूँ कि एक टीम बाहर हो जाती है, एक टीम से उम्मीद होती है, मुझे भी इस बार एसआरएच से उम्मीद है कि क्या पता आज एसआरएच जीत जाए।
झूठी झूठी,
<laughs> जी नहीं, हाँ मैं बताती हूँ, मैं गुजरात टाइटंस को मैं पहले सपोर्ट करती थी, लेकिन प्लेऑफ से बाहर हो गई है, प्लेऑफ से बाहर हो गई वो तो।
ये झूठ बोल रही, ये झूठ बोल रही, ये मैं ये बीच बीच वीडियो में बोल रहा, ये झूठ बोल रही है।
जी
ये जब हम शूट नहीं कर रहे थे, जब टीम बना रहे थे तो बोल रही थी मुझे सनराइजर्स हैदराबाद टीम पसंद नहीं है, और यहां बोल रहे
तो कोई नहीं, अब तो एक टीम तो है ना प्लेऑफ में जा रही है, तो मैं अब उसे सपोर्ट कर रही हूँ।
गलत बात, ये गलत बात है। खैर चलो कोई खैर चलो इस वीडियो में हम वैसे भी सपोर्ट और वो सारी चीजें तो देखते भी नहीं, हम फैंटेसी टीम आपको बताएंगे।
जी जी
आ, भाई चार फैंटेसी टीम आपको बताएंगे, दोनों ही टीमों के प्लस माइनस एडिशन सब्सट्रैक्शन सब करके जो है आप लोगों के लिए टीम लेकर आ रहे हैं।
जी
लेकिन फैंटेसी टीम बताने से पहले जो फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं फैंटेसी, जैसे कि मैं हर वीडियो में बोलता हूं, अगर आप हर वीडियो देख रहे हैं तो आ, उस पर नजर डाल लेते हैं। राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में यह मुकाबला खेला जाएगा और सिंपल भाई pitch report ये कह रही है बैटिंग पिच है, बैटिंग पिच है, ये आप भूल जाइए, आगे आप लोगों को कुछ और करने की जरूरत नहीं है। सनराइजर्स हैदराबाद की टीम अगर खेल रही है, बैटिंग पिच है, तो क्या आपकी बार 300 पार होगा? ये एक बड़ा सवाल है नंदिनी, मैं आपसे फटाफट जानना चाहूंगा, उसके बाद मैं आगे बढ़ूंगा। 300 का आंकड़ा पार हो रहा है क्या इस बार?
देखिए इस, इस बार हर जगह ये 300-400 पार की ही लड़ाई हो रही है।
ये मैं 400 400 पर मैं नहीं जा रहा, मैं ये कह रहा हूं क्या टीम, चलिए नंदिनी ने बोल दिया 300 पार होगा, मतलब नहीं होगा।
<laughs> 300-400 पार की लड़ाई हर जगह हो रही है। हो सकती है, हो सकती
खैर आगे बढ़ते हैं। तो बैटिंग पिच है, बाकी हैदराबाद और जीटी के बीच जो मुकाबला खेला जाना है इसमें हेड टू हेड आंकड़े देखेंगे तो भाई गुजरात का पलड़ा भारी है। बट then आपको यह भी ध्यान में रखना पड़ेगा कि भाई इस सीजन सनराइजर्स हैदराबाद गुजरात के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा खतरनाक टीम नजर आ रही है।
जी।
चलिए शुरू करते हैं, टीम नंबर चार देख लेते हैं भाई। टीम नंबर चार में कौन कौन आपको नजर आ सकते हैं? हेनरिक क्लासेन और रिद्धिमान साहा, दोनों एक एक विकेट कीपर हमने दोनों टीमों से ले लिए। अनमोलप्रीत सिंह भी है, लेकिन हमने अनमोलप्रीत सिंह को किसी भी टीम में नहीं लिया है। ट्रेविस हेड है, साई सुदर्शन, अभिषेक शर्मा, शुभमन गिल आपके बैटर्स हो गए, ये प्योर बैटर्स। शाहरुख खान आपके ऑलराउंडर, राशिद खान, नटराजन, भुवनेश्वर कुमार और मोहित शर्मा।
आपके ये चार जो है प्योर बॉलर आपके हो गए। तो देखिए हेनरिक क्लासेन शुरुआत में बहुत अच्छे फॉर्म में थे, अब धीरे धीरे जो है इनकी फॉर्म खराब होती हुई जा रही है। बट then हम सब जानते हैं कि भाई विस्फोटक बल्लेबाज है और form is temporary, class is permanent वाली बात आप ध्यान में रखिए। रिद्धिमान साहा के साथ भी सेम केस इस सीजन बहुत खराब गया इनका, लेकिन जाते जाते you never know एक बड़ी पारी आ जाए। और रिद्धिमान साहा को तो खैर आदत भी है ना आखिरी मुकाबलों में अच्छा परफॉर्म करने की।
जी बिल्कुल।
मुझे रिद्धिमान साहा की वो पंजाब किंग्स की तरफ से जब खेला करते थे तब की वो एक पारी मेरे को हमेशा याद आएगी जब उन्होंने फाइनल में 90 या 100 रनों की पारी खेलते, अभी याद नहीं आ रहा एग्जैक्टली कितने रनों की पारी।
जी।
उसके बाद देखिए बल्लेबाजों में अभिषेक शर्मा और Travis Head, brothers of destruction, आप इन्हें रख लीजिए भाई। पिछले मैच में सनराइजर्स हैदराबाद वालों ने भाई एक सौ सड़सठ रन चेस कर दिए थे 9.4 ओवर्स में। भाई किस बात की जल्दी थी, किस बात की जल्दी थी, का, क्या था मतलब, क्या पर ओवर के पैसे लग रहे थे, क्या स्टेडियम किसी और को बुक करना था बाद में, क्या क्या था, आप लोग कमेंट करके बताइए। तो भाई अगर ऐसी कोई पारी इन दोनों ने खेल ली और पहले बल्लेबाजी करते हुए खेल ली, फिर क्या होगा पता है, बल्ले बल्ले, सिर्फ बल्ले बल्ले।
जी जी।
फिर उसके बाद तो नोट छापो आप, पॉइंट्स छापो बस। लेकिन ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा इस टीम में कैप्टन या वाइस कैप्टन नहीं है, तो दुख होगा आपको अगर ऐसा कुछ होता है तो। गिल है यहाँ पर वाइस कैप्टन और साई सुदर्शन यहाँ पर आ, कैप्टन है।
कैप्टन है।
और ये बड़ा ऑड कैप्टन वाइस कैप्टन का बड़ा ऑड हमने डिसीजन लिया हुआ, ये सोचते हुए लिया है कि कि भाई साई सुदर्शन जो है टॉप रन गेटर है गुजरात टाइटंस के लिए, और शुभमन गिल जो है वो बहुत ज्यादा मतलब एग्रेसिव मोड में हमें पिछले पिछले मैच में दिखे थे, तो उसी एग्रेशन को वो कंटिन्यू करना चाहेंगे। शाहरुख खान है यहाँ पर, राशिद खान, उसके बाद टी नटराजन, भुवनेश्वर कुमार और मोहित शर्मा। आगे बढ़ते हैं हम टीम नंबर तीन की तरफ।
जी बिल्कुल, टीम नंबर तीन में विकेट कीपर में जो कप्तान बने हैं वो रिद्धिमान साहा बने हुए हैं। बैटर्स में वाइस कैप्टन ट्रेविस हेड है, साई सुदर्शन है, शुभमन गिल है और डेविड मिलर को हमने यहाँ पे लिया हुआ है। और साथ ही ऑलराउंडर में राहुल तेवतिया को हमने यहाँ पे लिया हुआ है। बॉलर्स में नटराजन आपको दिख गए हैं, भुवनेश्वर कुमार, मोहित शर्मा, उमेश यादव और संदीप वॉरियर।
संदीप वॉरियर भाई ये बहुत खतरनाक वॉरियर है। और भाई जिस मैच में इन्होंने इस सीजन मतलब इस सीजन जो पहला मुकाबला खेला था उसमें तीन विकेट ले लिए थे। और भाई आ, मतलब अफसोस तो खैर मुझे बहुत हुआ था उस दिन, क्योंकि मेरी टीम में संदीप वॉरियर नहीं थे और संदीप वॉरियर तीन विकेट लिए थे और भाई जबरदस्त। और उसके बाद से ऐसा नहीं है कि भाई वन मैच वंडर वाला परफॉर्मेंस रहा है उनका, उसके बाद भी कंटिन्यूअसली अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं वो। देखिए अगर आप देखोगे इस टीम में आपको टोटल पांच बैटिंग ऑप्शन दिख रहे हैं, बॉलिंग ऑप्शन दिख रहे हैं। राहुल तेवतिया ऑलराउंडर जरूर है, लेकिन बॉलिंग उतना आप कब देखे हो आप इनको बॉलिंग करते हुए, बहुत ज्यादा नहीं देखते आप इनको। तो आपके पास जो है टोटल छह आपके हो गए बैटिंग ऑप्शन और पांच आपके हो गए बॉलिंग ऑप्शन। अगर आप बैटिंग ऑप्शन देखोगे तो बैटिंग ऑप्शन में आपके सब पर्याप्त फायर पावर है। आप अगर चाहो तो भाई डेविड मिलर को हटा के इनके जो छोटे भाई है उनको ले सकते हो, Abhishek Sharma, brothers from another mothers. तो भाई ब्रदर्स ऑफ डिस्ट्रक्शन है तो आप ले लीजिए आप अभिषेक शर्मा को डेविड मिलर की जगह पे। लेकिन पता नहीं क्यों मुझे लग रहा है डेविड मिलर इस मैच में जाते जाते कुछ करके जाएंगे। आ, करना तो इनको भी प्रूफ तो करना ही है ना कि किलर मिलर वाला जो इनकी छवि है वो छवि धूमिल होती गई है, मतलब इस सीजन तो धूमिल हो गई है।
जी।
आगे बढ़ते, कैप्टन रिद्धिमान साहा है, वाइस कैप्टन ट्रेविस हेड है।
ट्रेविस
आगे बढ़ते हैं टीम नंबर टू,
जी, टीम नंबर टू में हेनरिक क्लासन आपको यहाँ पे दिख गए हैं। यहाँ पे वाले मैथ्यू वेड यहाँ पे दिख गए हैं।
मैथ्यू वेड है,
वाइस कैप्टन में साई सुदर्शन है और कैप्टन में ट्रेविस हेड को, दोनों को साथ साथ में रख दिया है। उसके बाद शुभमन गिल है और अभिषेक शर्मा को हमने यहाँ पे लिया हुआ है।
हम्म,
शाहरुख खान फिर से आ गए यहाँ पे ऑलराउंडर में। बॉलर्स में राशिद खान है, टी नटराजन है, पैट कमिंग्स है और मोहित शर्मा है।
मोहित शर्मा है। तो भाई यहाँ पर हमने रिद्धिमान साहा की जगह पे मैथ्यू वेड को ले लिया है। मैथ्यू वेड को वही है भाई, लॉजिक वही है कि भाई आ, इस मुकाबले में वो करेंगे। मतलब मुझे लग रहा है यार ये जो गुजरात के कई प्लेयर्स के लिए ये मुकाबला या तो बहुत ज्यादा खराब रहेगा या बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा, बीच वाला कोई सीन मुझे नजर नहीं आ रहा है। जाते जाते या तो धमाका करके जाएंगे,
तो धमाका करेंगे भी तो फिर क्या फायदा, गुजरात के लिए बोल रहे हो ना आप?
अरे फायदा नुकसान कई कई चीजों में फायदा नुकसान नहीं देखते नंदनी, फैंस भी तो है, फैंस को भी तो खुश करना है, है कि नहीं?
जी जी हाँ ये है, मैं प्लेऑफ के सेंस में बोल जी
जाते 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 वो कहते हैं ना, जाते जाते भी अगर आप है, है ना, जैसे पिछला सीजन आप पिछले से पिछला सीजन याद होगा, मुंबई इंडियंस शुरुआती कई मुकाबले हार गई थी, पॉइंट्स टेबल में नीचे आ गई थी, लेकिन जाते जाते एक दो मुकाबले जीत गई, आरसीबी को प्लेऑफ्स में पहुंचा दिया, हालांकि फिनिश आखिरी पे ही किया, वो बात की बात है, लेकिन आप कम से कम जाते जाते जीतना तो चाहोगे।
वो छाप छोड़ देना, हाँ कि हमने कर दिखाया, बिल्कुल। जी जी।
और वैसे पिछला मैच देखो, पिछला मैच बारिश की वजह से धुला था गुजरात का, उससे पिछले मुकाबले में एक तरफा ही अंदाज में जीते थे भाई, 231 रन बना दिए थे, दो ही बल्लेबाजों ने भाई, इनने 100 मार दिए थे, इनने 100 मार दिए थे, है ना। तो भाई ऐसा ही कुछ करना चाहेंगे। आ, साई सुदर्शन, शुभमन गिल, मैथ्यू वेड, शाहरुख खान है, राशिद खान है, मोहित शर्मा है, संदीप वॉरियर है, रिद्धिमान साहा है भाई, इनमें से कम से कम पांच से छह बल्लेबाज खिलाड़ियों के लिए या तो बहुत खतरनाक रहेगा ये मुकाबला, बहुत शानदार रहेगा, या तो फिर वही है भाई सनराइजर्स हैदराबाद वाले, इनका भाई क्या है भाई, <laughs> दस दस ओवर में ये पौने पौने दो सौ रन दस ओवर में मार रहे भाई।
जी जी।
आ, तो भाई सनराइजर्स हैदराबाद वाले अगर अपने रंग में आ गए दस ओवर में वही वापस से पौने, और दस ओवर हुए भी नहीं थे नंदनी, दस ओवर में तो अगर जिस हिसाब से खेल रहे थे दस ओवर में पकड़ के चलो 175 रन मार दिए थे।
नाइन, हाँ
175 का मतलब होता है आपके 300 कितने रन हो गए, 300, 150, 150, 300, और यहाँ पे आपके हो गए मतलब साढ़े तीन सौ के करीब रन हो गए आपके। तो भाई अगर पहले बल्ले, और हालांकि वो if and but वाली बात है, प्रोबेबिलिटी है, पहले बल्लेबाजी करते तो शायद हो सकता है विकेट भी गिर जाता। और मुझे बस एक चीज अच्छा लगा जो सनराइजर्स हैदराबाद के पिछले गेम में हुआ, वो ये चीज अच्छा हुआ कि भाई प्लेऑफ से आने से पहले, मतलब प्लेऑफ्स में पहुंचने से पहले टीम ने बैटिंग चेस करने वाली जो अपनी समस्या है ना उसको सॉल्व कर लिया है।
है ना। चेस करते हुए हमने देखा था सनराइजर्स हैदराबाद की जो बीच में डिप आई है ना, हार हार हार, वो आई है चेस करते हुए, ठीक है, या तो चेस करते हुए या तो फिर टीमों ने चेस करवाया है खुद भी, और खुद भी एक बार चेस किया था और वो मुकाबला भी हार गए थे।
जी।
तो भाई वो प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया। अब तो ऐसा है कि भाई आप 300 मार लो, 400 मार लो, हम मार लेंगे, ठीक है।
400 मार
ये है सबसे best team, team number one.
जी।
Team number one में हेनरिक क्लासेन आपके विकेट कीपर है, साई सुदर्शन ट्रेविस हेड आपके हो गए कैप्टन वाइस कैप्टन। अभिषेक शर्मा को छोड़ नहीं सकते भाई, ये वो है दो जिस्म एक जान वाली बात है। और अब्दुल समद यहाँ पर आपको थोड़े शॉकिंग नाम नजर आ रहे होंगे, लेकिन नजर रखिएगा इस खिलाड़ी पर, इस यंगस्टर पर आप नजर रखिएगा। के नीतीश रेड्डी आपके ऑलराउंडर हो गए, राहुल तेवतिया आपके हो गए ऑलराउंडर में एक और नाम। कप्तान सनराइजर्स हैदराबाद के कप्तान यहाँ पर बॉलिंग ऑप्शन में मौजूद है और पैट कमिंस, और उनका साथ देंगे टी नटराजन इस टीम में। तो वहीं मोहित शर्मा के साथ गुजरात का बेहतरीन वॉरियर संदीप वॉरियर, आपको ये टीम सबसे बेहतरीन टीम नजर आ रही होगी। एक बार फिर देख लेते हैं भाई, कैप्टन और वाइस कैप्टन अगर आप देखो साई सुदर्शन और ट्रेविस हेड, ये दोनों कैप्टन वाइस कैप्टन है। अभिषेक शर्मा, अब्दुल समद आपके हो गए बल्लेबाज, यानी टोटल चार बल्लेबाज आपके यहाँ हो गए, एक आपका यहाँ पर भी है, मतलब बल्लेबाजी होता है विकेट कीपर, तो विकेट कीपर बल्लेबाज पांच आपके ये हो गए, दो ऑप्शन यहाँ पे बैटिंग के हैं। तो वहीं अगर आप बॉलिंग देखो तो टोटल हो गए आपके सात बैटिंग ऑप्शन, और यहाँ अगर आप देखो तो चार क्या कहते हैं अपने बॉलिंग ऑप्शन, चार दो छह, और ये भी तो इनको भी तो काउंट करोगे, ये भी तो बॉलिंग करते हैं, करते तो ये भी है बट कर नहीं रहे हैं तो ठीक है।
बॉलर्स। जी।
तो भाई सबसे बेहतरीन टीम ये नजर आ रही है। देखिए चार टीमें हमने आपको बताई, team number one two three and four. अब इन चारों में से कौन सी टीम आपको ज्यादा बेहतर लगी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा, और साथ ही साथ आप अपनी टीम भी हमें, आप अपनी फैंटेसी टीम भी हमें कमेंट जरूर करिएगा। धन्यवाद।